नमस्कार, आप देख रहे हैं NDTV Cafe, मैं अश्विनी कुमार। आज के मेहमान गजाली, पूर्णेंदु जी, Umashankar sir, Akhilesh sir, Vichit sir और सुमित सर, आप सभी का स्वागत है। आज दो एक्सपर्ट हैं विदेश के मामलों के एक्सपर्ट, उमाशंकर सर और गजाली जी। आज इन लोगों की हॉट सीट है यहाँ पे। आज बाबा और विचित सर तो आए हैं, लेकिन पीडी सर नहीं आए क्योंकि उनका थोड़ा सा कुछ काम था। हाँ, बाबा भी नहीं आए, तो आज दो एक्सपर्ट आए हैं इसलिए नहीं आए हैं। सर, आज मुद्दा ये है जो Israel पहले लड़ाई Hamas से शुरू हुई, Hizbollah पे हुआ, अब Yemen में भी अटैक हो रहा है, जिसके बाद अमेरिका ने भी सीरिया में जाके कुछ हमले किए हैं। तो एक वहाँ पे जो मिडिल ईस्ट है वहाँ पे एक तरह का डिवाइड भी देखने को मिला जब जो Hizbollah प्रमुख के मरने के बाद। दूसरा अब देखने को मिल रहा है कि वहाँ पे मिडिल ईस्ट इलाके में युद्ध की आहट सी एक शुरू हुई है। तो आपसे सब शुरुआत ये करना चाहता हूँ कि जो Israel है उसकी स्ट्रेटेजी क्या है। वो एक छोटा सा देश, लेकिन हम देख रहे हैं कि Hamas, Hizbollah सबको एक बार में जितने जितने सालों से आतंकवादी एक थे जिन पे वांटेड थे, उनको लगातार एलिमिनेट करता जा रहा है।
बिल्कुल, देखिए Israel को लेकर कहा जाता था कि क्या वो सेवन फ्रंट वॉर जो है वो झेल सकता है या नहीं झेल सकता है, और Israel वो करके अब दिखा रहा है। आपने जिक्र किया कि किस तरह से गाज़ा में हमले के साथ शुरू हुआ, और हाँ, इस पे हम आएंगे।
हाँ, ये दिखा भी दीजिए एक बार।
गाज़ा में जब जब सात अक्टूबर का Hamas का हमला हुआ तो उसके बाद उसने गाज़ा में पहले हवाई हमले किए, फिर ज़मीनी ऑपरेशन शुरू किया। जब एक स्थिति तक पहुंच गई ग्यारह महीने के बाद वहां पर उसने उसको लगा कि अब कंट्रोल कर लिया है, तब उसने Hizbollah की तरफ जो है अपना जो मोर्चा है वो खोला। और दस दिनों में ही एक कहावत, एक एक बात ये भी कही जा रही है कि अमेरिका ने जिनको बीस साल में नहीं मार पाए, जितने अपने डेजिग्नेटेड टेररिस्ट को बीस दिनों में हम Israel ने Hamas की उस पूरी लीडरशिप को ख़त्म कर दिया।
हम्म। मार डाला।
तो उसके बाद अब Israel को लग रहा है कि वो उसने Hizbollah को भी एक तरह से काबू में कर लिया है, तो अब उसने हूती के खिलाफ भी हमले शुरू कर दिए हैं और कहा भी है कि no place is too far for us, कोई भी जो दूरी है हमारे लिए बहुत ज़्यादा नहीं है, और हज़ारों किलोमीटर दूर जो है वो सीधा अब Yemen में जो है हमले कर रहा है, दो शहरों को निशाना बनाया है, काफ़ी तबाही हुई है वहाँ पर।
दूरी नहीं
इसके बाद ये भी माना जा रहा है कि वो जो शिया मिलिशिया है उसको भी, चाहे वो इराक़ में हो या बाकी जगहों पे जहाँ से छिटपुट तरीके से उनसे भी ख़तरा रहता है, तो वो भी करेगा।
जी।
तो हर उस दुश्मन को अभी मौका देखकर वो टेक ऑन कर रहा है जो उसको लगता है कि आगे चल के कभी आ, फिर से एक चुनौती बन सकती है। और इसलिए Iran में इस बात की भी चिंता जताई जा रही है कि क्या अब अगला निशाना जो है खामेनी होंगे, क्योंकि इन सारा जो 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 इन सारे जो प्रॉक्सीज़ के पीछे Iran रहा है और प्रमुख तौर पे खामेनी रहे हैं, तो अब उनके ऊपर भी एक खतरे की बात है, इसलिए उनको एक बहुत ही सुरक्षित बंकर में छुपाया भी गया, लेकिन कोई भी बंकर कितना सुरक्षित हो सकता है जब बंकर बस्टर बम डाल के 30 मीटर अंदर तक वो छेद करके आ, मार रहा है।
हम्म। Hamas और हाँ, इन सब के हम्म।
तो उसकी स्ट्रेटजी साफ है कि जो भी दुश्मन है उसका जो है वो खात्मा करे।
हम्म।
आपने ये जो आपने ये जो मैप दिखाया तो इसके ज़रिए एक मिनट होल्ड कीजिए, हम ये बता दें कि देखिए Yemen यहाँ पे है और यहाँ पे है आपका Israel.
जी। हाँ। हम्म। Israel हाँ।
तो Israel जो है वो जो गाज़ा पट्टी है उसके उसमें तो लड़ ही रहा है, लेबनान पर हमले कर रहा है, बेरूत, सेंट्रल बेरूत में भी बम मारे और अब Yemen की तरफ जो है वो बढ़ा है।
हम्म। जी।
तो देखिए कितना उसका जो उसके हमले की जो जद है वो कितनी बढ़ गई है।
मतलब रेंज बढ़ गया हाँ। हम्म।
आपने अमेरिका का भी जिक्र किया, अमेरिका का सीरिया में तो ऑनगोइंग चल रहा है I S I I S I S और जो अलकायदा उसके खिलाफ, तो उसमें उसने हमले किए।
हम्म।
तो जाहिर सी बात है जो इन लोगों की नज़र में टेररिस्ट है उसको हर जगह जाके वो मार रहे हैं और कोशिश करें कि एक स्थिति ऐसी पैदा करें जो उनके लिए ख़तरा ना बने।
अखिलेश सर, आपसे सवाल ये है कि Hizbolla के जो प्रमुख हैं उनको मारा गया, तो उसके बाद हमने देखा कि कश्मीर में भी काफ़ी उसका रैली निकाली गई, उसके बाद से लखनऊ में भी, तो वो एक कहा गया कि भाई जब वो आतंकवादी था, लेकिन भारत सरकार ने क्या Hizbolla को आतंकवादी घोषित किया? ऐसा तो नहीं है। तो तो रैली निकालना कहाँ से देशद्रोह के खिलाफ हो गया?
नहीं, इसमें दो तीन बातें हैं। पहली बात तो आप जो भारत सरकार का पूछ रहे हैं, तो भारत सरकार की नीति बिल्कुल स्पष्ट है कि जो आतंकवादी संगठन भारत के हितों के खिलाफ या भारत के ऊपर हमले करते हैं, उन्हें भारत आतंकवादी संगठन घोषित करता है। तो चूंकि Hizbolla एक विदेशी आतंकवादी संगठन है जिसका भारत से कोई सीधा लेना देना नहीं है, इसलिए भारत ने उसको नहीं किया है।
हम्म।
लेकिन Israel एक मित्र देश है भारत का, और Hizbolla को केवल भारत ने नहीं किया, यह बात सही है, लेकिन जो वहाँ के अपने देश हैं, अरब लीग के जो देश हैं, उन्होंने 2016 में <clears throat> Hizbolla को आतंकवादी संगठन घोषित किया था।
हम्म। अमेरिका ने भी किया, उसके दबाव में भी कह सकते हैं।
आ, नहीं नहीं, मैं, अमेरिका तो फिर किया, अमेरिका तो Israel का एलाई है, लेकिन मैं अरब लीग की बात कर रहा हूँ, जो वहीं के मुस्लिम देश हैं, उनका जो संगठन है, उन्होंने उसको Hizbolla को आतंकवादी संगठन घोषित किया था।
आज भी है। हम्म। हम्म।
तो Hizbolla को लेकर जो अरब देश हैं उनमें भी कोई एक राय नहीं है, वो बटे हुए हैं।
हम्म।
लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण है जो आपने प्रश्न उठाया कश्मीर को लेकर, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि वहाँ पर कोई एक घटना होती है, एक आतंकवादी मारा जाता है और उसको लेकर के यहाँ भारत में प्रदर्शन किए जाते हैं, सड़कों पर लोग उतरते हैं।
हम्म। हम्म।
इसमें ये देखना होगा, सोचना होगा कि आप जो ये कर रहे हैं इसके आगे जाके बहुत प्रतिक्रियाएं होती है, बहुत रिएक्शंस होते हैं लोगों में, लोगों में लोगों इसका गुस्सा भी आता है, तो इसलिए थोड़ा सोच समझ के करना चाहिए। लेकिन दूसरी बात यह है कि जो बात आपने शुरुआत में की थी Israel को लेकर के, तो ऐसा लग रहा है कि अब जो ये मामला है ये केवल कुछ संगठनों तक सीमित नहीं रहा है, क्योंकि ये जो संगठन है Hizbolla तो सीधे तौर पर Iran का इस पर समर्थन पीछे से मिलता रहा है, और साथ ही हौती जो है उनको भी Iran का समर्थन, इस तरह की बात है।
हाँ।
तो ऐसे में अब सीधा टारगेट जो है वो Iran पर आ रहा है।
हम्म।
Iran की प्रतिक्रिया क्या होगी ये सबकी नज़र इस पर लगी होगी कि Iran क्या करेगा।
हम्म।
अभी तक तो Iran की ओर से कोई ऐसी तीखी प्रतिक्रिया नहीं है जिससे लगे कि वो मामले को आगे बढ़ाना चाहता है, लेकिन Iran अगर कुछ ना करे तो इससे जो उनके अपने संगठन हैं, उनके अपने जो लोग हैं जिनको इतने साल से खड़ा किया गया, उनका मनोबल भी टूटेगा।
हम्म।
आप ये जो बात कह रहे हैं कि जो बात उमाशंकर ने भी कही कि पिछले 20 दिनों में Israel ने वो कामयाबी हासिल कर ली जो कि अमेरिका इतने लंबे समय में शायद ना कर पाए, आगे भी काफ़ी मेहनत अमेरिका को करनी पड़ेगी।
हम्म।
लेकिन इसमें महत्वपूर्ण बात क्या है कि चाहे 20 दिन में आपको कार्रवाई होती हुई दिख रही है, लेकिन इसके पीछे वर्षों की मेहनत है Israel की।
हम्म।
उनकी जो खुफिया एजेंसी है उसकी कवायद है, Hizbolla के सारे ठिकानों का पता लगाना, Hizbolla का जो प्रमुख नसरल्लाह वो कहाँ पर है, ये बताया गया कि जो ऑपरेशन किया गया उसके लिए एक छोटी सी विंडो उनके पास थी।
हम्म।
इतने सालों की मेहनत के बाद उन्हें कुछ घंटे के लिए पता लगा था कि कुछ घंटे के लिए यहाँ पर ये रहेगा, उसके बाद फिर अपना ठिकाना बदल देगा। तो ऐसे में उस विंडो का की पहचान करना, उसके हिसाब से फिर कार्रवाई करना, इतना बड़ा हवाई हमला करना, हज़ारों टन के जो बम है वो गिराए गए हैं और रेजिडेंशियल इलाके में बम गिराए गए।
फायदा हम्म।
तो ऐसे में ये जो खुफिया जानकारी इकट्ठा करके कार्रवाई की गई, उससे Israel <clears throat> बिल्कुल क्लियर संदेश दे रहा है कि वो आतंकवादी चाहे कहीं भी छुपे हों वो उनको छोड़ेगा नहीं और उसको अपनी सीमाओं की, अपने लोगों की हिफाजत करना अच्छे से आता है। अब लेकिन जो बड़ा प्रश्न उठेगा, एक तो Iran का हमने प्रश्न उठाया, दूसरा ये कि Israel क्या ये जो कार्रवाई केवल हवाई हमले तक सीमित रखेगा या लैंड के ऊपर भी जो सेना है वो कूच करेंगी, क्योंकि कुछ मूवमेंट जो है वो देखने को मिला था।
हम्म। हम्म जैसा हम्म।
तो ऐसे में अगर Israel ये फैसला करता है तो इसके फिर दूरगामी परिणाम हो सकते हैं। वो इसलिए भी क्योंकि फिर Israel की सेना भी दो दो तीन तीन मोर्चों पर एक साथ काम कर रही होगी और ये फिर Israel के लिए भी एक बहुत बड़ा चैलेंज स्ट्रेटेजिकली हो जाएगा।
हम्म। हो सकता। गजाली, आपने Israel में रह के पढ़ाई भी की कुछ समय तक। मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि इस Israel जो Hizbolla के प्रमुख के निधन के बाद हमने देखा कि Iran, इराक, सीरिया कुछ इलाकों में वहाँ पे शोक जताया गया और वहाँ पे Iran, इराक में तीन दिनों तक का शोक भी है। लेकिन आप देखिए यूएई जो मुस्लिम संगठन देश है, जो कहते थे कि मिडिल ईस्ट है, मुस्लिम देश जो एक साथ आएंगे, लेकिन इस मामले में सब तितर बितर हैं। ऐसा क्या है? क्या अमेरिका का प्रेशर है? कारण क्या है कि मुस्लिम देश एक साथ नहीं जुट रहे हैं इस मामले पर?
जी देखिए, डिप्लोमेसी में ना बिजनेस इंटरेस्ट और डिप्लोमेसी ऐसी चीज़ है कि टू प्लस टू फोर नहीं होता है। जैसे आप याद करें, इस साल जब हमारे विदेश मंत्री पाकिस्तान Iran गए थे, उसी वक्त Iran ने पाकिस्तान के अंदर हमला किया था। तो इससे ये मतलब नहीं कि Iran हमारा दोस्त हो गया, पाकिस्तान तो है ही हमारा दुश्मन, लेकिन ऐसा नहीं कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त हो जाए, क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले आयतुल्लाह खामनेई हिंदुस्तान को समझा रहे थे कि आप अपने माइनॉरिटीज़ को ढंग से रखें। तो यही हाल जो है वहाँ पर के Hizbolla हो या Iran के जितने प्रॉक्सी सपोर्टर हैं, ग्रुप हैं, उनके एग्जिस्टेंस और उनके सपोर्ट का है। अगर आप सीरिया की बात करें कि सीरिया के जो अभी राष्ट्रपति हैं बशर अल असद, उन्होंने नसरल्लाह की मौत के दो तीन दिन तक, जिस दिन अटैक हुआ, जिस दिन कंफर्मेशन हो गया, उसके बहत्तर घंटे तक उन्होंने कोई स्टेटमेंट ही नहीं दिया, जबकि वो दूसरे स्टेटमेंट उनके सोशल मीडिया पर आता रहा कि हमने कैबिनेट रीशफल कर लिया और ये कर लिया।
अब मसला ये है कि ये जो दो तीन ताकतवर कंट्री हैं मिडिल ईस्ट में, कतर, सऊदी अरबिया और यूएई, अगर आप इधर से देखें ईरान और टर्की, इजिप्ट के अलावा, तो इन तीनों ने बहुत क्लियरली अपने बिजनेस इंटरेस्ट को बहुत ऊपर रखा है। क्योंकि अगर इन्होंने अपने बिजनेस इंटरेस्ट को ऊपर नहीं रखा होता तो पिछले दस महीने ग्यारह महीने से जो गाज़ा की लड़ाई चल रही है उसमें सिर्फ जो है स्टेटमेंट इशू करते हैं ये लोग कि हम कंडेम कर रहे हैं, हम कंडेम कर रहे हैं।
हम्म। सब लोग।
और सभी कंट्रीज़ जो हैं, एक दो को अगर छोड़ भी दें तो मैक्सिमम कंट्रीज़ ने जो है Israel को रिकग्नाइज़ किया पहले, और नहीं भी किया तो उसके साथ ताल्लुकात बड़े अच्छे रखे हैं। कहीं भी कतर में वर्ल्ड कप था तो Israel के लोग जा रहे थे, हालांकि वहाँ जो सिविलियन पॉपुलेशन है उनमें वो गुस्सा रहता है कि Israel ने जो है अरब देशों को पहले हराया भी है, ज़मीन भी हड़पा है और उसको ऑक्यूपाई करके रह रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
वो मुस्लिम सेंटिमेंट जो अरब वर्ल्ड में है। अब जहाँ तक हसन नसरल्लाह के मौत के बाद जो है कंडेमनेशन की बात की जाए तो हसन नसरल्लाह के मौत पे लोग खुशी भी जाहिर कर रहे हैं। वो लोग सीरिया के सुन्नी हैं जिनके ऊपर बश, बशर अल असाद की तरफ से, या सुन्नी कह लें या जो दूसरे मिलिशिया वहाँ पर आ गए थे, आईसिस के हैं, अलकायदा के हैं, बशर अल असाद कहते थे कि हम उनके ख़िलाफ़ अटैक कर रहे हैं, उसमें उनको रूस का समर्थन हासिल था। साथ में हसन नसरल्लाह भी 2016-17 में उन्होंने यह निर्णय ले लिया कि हम सीरिया में बशर अल असाद की मदद करेंगे। और ये माना जाता है कि सबसे बड़ा जो निर्णय था हसन नसरल्लाह का वो बहुत गलत साबित हुआ जहाँ तक परसेप्शन की बात है। हसन नसरल्लाह जो है ईरानी नहीं थे, वो अरब थे। <clears throat> तो उस निर्णय से पहले अरब कंट्रीज़ में उनकी एक रेप्यूटेशन थी, क्योंकि वो एक अरब नेशनलिज्म की बात करते थे, मुस्लिम नेशनलिज्म से ज़्यादा। और उसके बाद जब वो रीजनल कॉन्फ्लिक्ट में पड़ गए कि सीरिया में भी हम बशर अल असाद को सपोर्ट करेंगे, और वहाँ मामला इतना बिगड़ता चला गया कि आप हाथ पीछे नहीं खींच सकते हैं। अलकायदा और आईसिस के नाम पर बशर अल असाद जिन इलाकों पे हमला कर रहे थे उसमें आम लोग भी रह रहे थे, तो जब वहाँ आम लोग सुन्नी थे, अगर सेक्ट की बात करें तो, तो इस वजह से इनकी मौत पर सीरिया के जो सुन्नी हो सकते हैं उन्होंने खुशियाँ मनाई या बहुत खुश हुए, और अलग अलग इलाकों में भी ऐसा हुआ। यूएई और सऊदी जो हैं, यूएई के बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं Israel के साथ, और यूएई और सऊदी जो है Israel के इस लड़ाई में उन इलाकों में ह्यूमैनिटेरियन एड भी पहुंचा रहे हैं, लेकिन Israel के साथ अपने संबंध नहीं तोड़ रहे हैं। स्टेटमेंट इशू होता रहता है, और अब एक साल से लगातार आप स्टेटमेंट इशू करते रहें और ज़मीनी हकीकत ना बदले तो आपके उस सपोर्ट को भी लोग देखने लग जाते हैं कि आप सिर्फ स्टेटमेंट दे रहे हैं।
हम्म
तो हसन नसरल्लाह का वो एक जो उनके अलायंस अलायंस कह लें या जो एफिलिएशन Iran के साथ थी वो ज़्यादा प्रोमिनेंटली दिखने लगी प्रमुखता से, और उस उसके वजह से सीरिया के जो हालात बदले कि भाई सुन्नियों पर ज़्यादा अटैक हुआ, तो वो लेकर वो लोग तो जश्न मना रहे थे और काफ़ी वीडियोस भी आई, उमा भी बता रहे थे कि बहुत विजुअल्स आए हैं अलग अलग इलाकों से।
लेकिन अरब कंट्रीज़ के लिए अब ज़्यादा टेंशन की बात यह है कि ये अगर जंग बढ़ती है, फैलता है, और जंग फैलने की बात हम लोग पहले दिन से ही सुन रहे हैं, सात अक्टूबर के बाद से हर दिन हम रिपोर्ट करते हैं अब जंग फैलेगी, अब जंग का दायरा बढ़ सकता है।
हम्म।
लेकिन इसका सबसे ज़्यादा ख़तरा जो है उन अरब ममालिक को है जहाँ पर राजा बन के मोनार्क सिस्टम है, क्योंकि 2011 के अरब स्प्रिंग में जो मान लीजिए कि वैसे कंट्री जिन्होंने इसको कुचल दिया, जैसे सीरिया है या बहरीन के आसपास के इलाके हैं जहाँ शिया पॉपुलेशन भी है, तो उन लोगों ने एक बार कुचल के ये देख लिया कि इसको दोबारा बढ़ने नहीं देना है और ना ही इसका कोई स्पार्क होने देना है।
हम्म। हम्म।
तो अगर लेबनान के अलावा ये चीज़ें और बढ़ती हैं और वो जो पैलेस्टाइन को लेकर चाहे आप उससे कनेक्टेड ना भी हों, लेकिन हर फ्राइडे प्रेयर्स में जो है उसका मेंशन होता है, ज़िक्र होता है, तो उसको लेकर अरब ममालिक में एक ये है कि अगर ये फैलता है तो सिविलियन कैजुअल्टी की बात तो दूर की है, वो तो एक साल से चल रही है, उस पर किसी ने कोई चिंता जाहिर नहीं की, ये उनके साम्राज्य को कहीं धक्का ना लग जाए।
हम्म। ज़िक्र होता है। हम्म।
इसलिए यूएई और सऊदी हो, चाहे कतर हो या कुवैत हो, आप इन इला इन इन कंट्रीज़ को देखें, वो सिर्फ स्टेटमेंट दे रहे हैं, इस स्टेटमेंट के अलावा वो कुछ कर भी नहीं सकते हैं, क्योंकि हर मैक्सिमम अरब कंट्रीज़ में जो है यूएस का खुद का air base, air force base होता है या मिलिट्री बेस है।
हम्म।
तो यूएस को ख़तरा ये है, कल के स्टेटमेंट जो वहाँ के रक्षा मंत्रालय की तरफ से आया कि हमारे मिडिल ईस्ट में जो भी बेसेस हैं उनकी सुरक्षा भी बढ़ाई जाएगी और हम Israel की भी सुरक्षा करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो अब जो है स्टेटमेंट दोन, दोनों चीज़ों को इंक्लूड किया गया। और एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ उन्होंने बताया कि एक बयान में आया कि डिप्लोमेसी और डेटरेंस, पहले सिर्फ यूएस की तरफ से हमेशा यह बयान आता है कि हम राजनयिक तरीके से या बातचीत से सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब वो डेटरेंस पे भी आ गए हैं, क्योंकि Yemen से जो हूथीज़ ने अटैक किया, इराक के भी कुछ शिया मिलिशिया जो हैं उनके तरफ से भी रॉकेट वगैरह छोड़े गए हैं।
हम्म।
तो ख़ास करके इन तीन चार जो बड़ी कंट्रीज़ हैं, क्योंकि मिडिल ईस्ट में जो बड़ी कंट्रीज़ हैं, सऊदी अरब हो गया, कुवैत, कतर हो गया और आपका यूएई हो गया, इनको पता है कि बिजनेस एज यूजुअल चलता रहेगा और जो छोटी कंट्रीज़ हैं वो इनके ऊपर डिपेंडेंट है।
कतर। हम्म। हम्म।
अब बहरीन, ओमान जो है वो यूएई पे डिपेंडेंट है और इन सारी कंट्रीज़ ने अपने आसपास के इलाकों में कॉन्फ्लिक्ट देखा हुआ है।
इन्हीं पे डिपेंडेंट। हम्म।
हूथीज़ ने सऊदी अरब के नाक में भी दम कर रखा था, यूएई के कल ही एम्बेसडर के घर पे सूडान में हमला हुआ है।
हम्म।
तो इनको पता है कि अगर ये वाला मसला भी आ गया तो ये जो पीस, टूरिज्म और जो इनकी इकोनॉमी है इस पर भी असर असर पड़ने लगेगा।
पटरी पे चल रही वो सब बेपटरी।
इनफैक्ट हमको इस चर्चा में ये नहीं भूलना चाहिए, आपने अच्छा टॉपिक छेड़ा आज कैफ़े में।
जी।
आज हम 30 सितंबर को बात कर रहे हैं अश्विनी, एक हफ्ते के बाद एक साल हो जाएगा।
हम्म। जी, सात तारीख।
एक साल पहले वो Israel जो दुनिया का सबसे चाक चौबंद जिसकी खुफिया एजेंसी है, उसकी नाक में घुस के, उसके घर में घुस के उसके लोगों को मार दिया था।
मोसाद।
तो बेन्यामिन नेतन्याहू के कार्यकाल का वो सबसे काला दिन था सात अक्टूबर 2023।
हम्म।
वो नेतन्याहू मुंह छुपाने लायक नहीं बचे थे। उन नेतन्याहू पे करप्शन के मामले चल गए थे, उन पर सुप्रीम कोर्ट ने मुकदमा चलने वाला था और वो किसी भी वक्त चुनाव हार सक उन, उन, उनकी कुर्सी जा सकती थी। इस सिचुएशन के बीच में उनको ये साबित करना था कि 7 अक्टूबर 2024 के पहले मैंने कुछ किया है।
हम्म।
आज भी करीब 90 के आसपास हॉस्टेजेस का कोई अता पता नहीं है जो 7 अक्टूबर 2023 को Hamas के लोग लेकर चले गए थे Israel से। वो कहाँ हैं? आप याद करिए, एक महीने पहले या सवा महीने पहले छः जो वो थे उनकी लाशें मिली थी हॉस्टेजेस की, जिस पे बड़ा मातम मनाया गया था।
हॉस्टेजेस के लिए।
मतलब लाशें मिलना बड़ी बात थी। अब तक तो आपने शुरू में तो डेढ़ दो महीने में तो कुछ रिलीज भी हुए ना, दिसंबर के महीने में, जो मुझे हल्का से याद है, दिसंबर के आसपास, न्यू ईयर के पहले,
हम्म। छूट भी गए थे। हाँ।
नवंबर में सात दिन के सीज फायर।
नवंबर दिसंबर में दो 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 खेप दो खेमे में ना, दो दो खेप में कुछ कुछ लोग रिलीज हुए। तब से लेके अब तक, मतलब इन आठ नौ महीने में नेतन्याहू साहब क्या कर रहे हैं, उनकी सरकार क्या कर रही है? उनकी सरकार अपनी डामाडोल हो गई है। उनका अपना डिफेंस मिनिस्टर अपने प्राइम मिनिस्टर की नहीं सुन रहा है। वो डिफेंस मिनिस्टर के अंडर में सेना है और सेना उनकी नहीं सुन रही है। वो पीस की बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मामला ख़त्म होना चाहिए। और इस बीच में आप अचानक से, क्योंकि आपको अपना चुनाव भी जीतना है, मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये पूरा का पूरा खेल जितना सैन्य दिखाई देता है उतना पॉलिटिकल है, उतना इकोनॉमिक्स इसमें जुड़ी हुई है। इसमें व्यापार है, इसमें राजनीति है, इसको नहीं भूलना चाहिए। बड़ा अच्छा गजाली ने समअप किया कि भाई तीन बड़े देश जो आपके आस, आपने बड़ा अच्छा मैप पे दिखाया अभी, आप जो दिखा रहे थे, एक बार फिर से मैप दिखाओ, मैं इसमें दिखाना, यहाँ लैब कैमरा यहाँ ले आइए, कैमरा पास लेके आइए मैप में, ये देखिए, हाँ Yemen यहाँ है, बीच में ये सऊदी अरब है, जॉर्डन है ये इलाका, और यहाँ ऊपर जो है फिलीपींस है, ओ सॉरी Israel है, माफ़ करिएगा, पैलेस्टाइन। ये यहाँ पे लड़ाई चल रही है, यहाँ पे Israel है, Israel ये हल्का सा, और यहाँ वो मार कर रहा है। बीच में सऊदी अरब में मार नहीं कर रहा है, दुबई में मार नहीं कर रहा है। मतलब ऐसी मिसाइल, ऐसे रॉकेट, ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसे हवाई जहाज़ उसके पास हैं कि बीच का वो पूरा का पूरा इलाका जो है उसको छोड़ के वहाँ जाके मार रहा है। और इनको चूनी हो रही है, इनके ऊपर से निकल रही हैं चीज़ें, ये मना नहीं कर रहे हैं।
बल्कि बल्कि जॉर्डन ने तो हमले रोके थे जब Iran ने मिसाइलें दागी थी 300 के आसपास Israel पे, तो जॉर्डन जो था उसने तो मिसाइलों को इंटरसेप्ट करने में मदद की, अपनी हवाई जो सीमा है उसको ब्लॉक करके रखा। तो बात ये है कि अभी मेरी एक Israel के एक, एक डिप्लोमेट से बात हो रही थी कुछ दिन पहले, तो हमने ये पूछा कि जब आपने हानिया को मारा, हालांकि उन्होंने ऑन रिकॉर्ड आज तक Israel ने नहीं कहा है कि उन्होंने मारा है, लेकिन आपने हानिया को मारा, उसके बाद Iran की तरफ से स्टेटमेंट आया कि हम जो है मज़ा चखा देंगे टाइप से। उसके बाद अब आपने जो है ये नसरुल्लाह को मार दिया है, तो इसके बाद भी Iran की तरफ से बयान आया है कि हम मज़ा चखा देंगे। तो उनका सीधा सा कहना था कि देखिए ऐसा है कि Iran को जब तक ये लगता है कि मिलिट्रीली वो Israel को कोई भी चोट नहीं पहुंचा सकता है, क्योंकि Israel की वायु रक्षा प्रणाली बहुत दुरुस्त है और उसका पेनिट्रेशन जो है वो वो कहीं पे भी घुस के मध्य Iran में एक सिंबॉलिक बम डाल के दिखा दिया कि हम आपके आ, किसी भी जगह पे पहुंच सकते हैं। तो Iran को इस बात का इल्म है कि वो आज की तारीख में मिलिट्रीली नहीं टकरा सकता, खासतौर पे एयर पावर, क्योंकि लड़ाई जो है Iran और Israel की सीमा नहीं मिलती है, तो कोई ग्राउंड फोर्स से लड़ाई होगी नहीं, तो एयर पावर एयर पावर में Israel जो है वो कहीं ना कहीं बीस है।
बिल्कुल।
दूसरा, अमेरिका जो है डिटरेंट के तौर पे काम कर रहा है और अमेरिकी बेड़े जो हैं, कई तरह के बेड़े जो हैं वो वहाँ पे भूमध्य सागर में हैं। अमेरिका ने मिडल ईस्ट में अपनी जो सैन्य प्रेजेंस है वो बढ़ाने की बात की है। चालीस हज़ार पहले से उसके जो सैनिक अड्डों पे जो जो सैनिक हैं वो तैनात हैं। तो ये जो अमेरिका का जो प्रेजेंस है और वो सात अक्टूबर के हमले के बाद से ही प्रेजेंस है, तो एक बहुत बड़े डिटरेंस के तौर पे काम कर रहा है। और इस बीच में हमको ये भी देखना होगा कि Iran में अंदरूनी बदलाव क्या आए हैं। अब जो पेजेस्कियान जो वहाँ पे राष्ट्रपति आए हैं, जो अपेक्षाकृत उदारवादी माने जाते हैं, और ऐसे में हालांकि ठीक है सारे जो वहाँ पे फैसले हैं वो खामेनी लेते हैं सुप्रीम लीडर के तौर पे, और अभी क्योंकि Hizbolla का जो पूरा कमांड सिस्टम है वो ख़त्म हो गया है, कमांडर जो है या जो बड़ा सबसे बड़ा लीडर है वो मारा गया है, तो उसको रीऑर्गेनाइज करने के लिए भी Iran को ही पहल करनी होगी। और एक ऐसे समय में जब खामेनी को बंकर में जाके छिपना पड़ा है तो वो कहाँ से Hizbolla को रीऑर्गेनाइज कर पाएगा। तो कुल मिला के Israel ने ये आंक लिया है कि अब हम कहीं पे भी जाके किसी को भी ठोक सकते हैं। और अमेरिका जो बार बार कहता रहा कि आप राफा में ना जाओ, तो राफा में भी गए, 2000 1000 किलो का बम अमेरिका ने बंद कर दिया, उसके बाद भी राफा में ऑपरेशन जो है Israel ने किया। तो उसने ये देख लिया है कि हर कोई देश जो है वो अपनी अपनी कमज़ोरी से बंधा हुआ है और ऐसे में यही मौका है कि वो अपना एजेंडा लेके आगे बढ़े। और आपने सही बताया कि उसमें पॉलिटिकल एजेंडा भी है प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू का, क्योंकि जुडिशियल रिफॉर्म को लेकर कितने बड़े प्रोटेस्ट हो रहे थे, लग रहा था कि सरकार अब जाएगी तब जाएगी, राइट विंगर्स के सपोर्ट पे उनकी सरकार पूरी की पूरी आश्रित है और जो बाइडन जो है राइट विंगर्स के ऊपर इतने ज़्यादा खफा होते थे, कई बार नेतन्याहू को ये भी कहा कि आप अपने कैबिनेट से इनको निकालो उनको निकालो, लेकिन नेतन्याहू को पता है कि वो डोमेस्टिकली क्या करें। जो बंधक के परिजन हैं, आपने कहा सौ के आसपास के बंधक हैं, उनके जो परिजन हैं वो इतने बड़े बड़े प्रोटेस्ट करते हैं, तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा और वो अपना एजेंडा लेके न अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की कोई बात वो सुन रहे हैं, न घरेलू कोई दबाव उन पर काम कर रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ अपना एजेंडा लेके आगे बढ़ रहे हैं।
मुझे आपकी बात से, बाकी सब बात से सहमत हूँ, लेकिन एक चीज़ पर मैं कमेंट ज़रूर करना चाहूँगा कि अमेरिका, आपने कहा डिटरेंट के तौर पर काम कर रहा है, अमेरिका अपने नहीं नहीं मैं, मैं उल्टा कह रहा हूँ कि युद्ध नहीं जो फैल युद्ध जो नहीं रुक रहा है उसके लिए अमेरिका का भी रोल है।
युद्ध ना फैले उसके लिए, जिस युद्ध के फैलने की हम बात करें,
अमेरिका चाहता तो युद्ध रुकवा सकता है। अमेरिका अपनी चुनावी मजबूरियों में फंसा हुआ है वहां पर, क्योंकि दोनों लोगों को, डेमोक्रेट्स को और रिपब्लिकन को अपना अपना दिखाना है, इस चक्कर में उसको रोकने की बजाय उसको चलने देने में उनकी भलाई लग रही है।
और ये भी ये भी है सुमित सर कि अभी पिछले हफ्ते जो है स्टेट डिपार्टमेंट की ब्रीफिंग में किसी पत्रकार ने उनके स्पोक्स पर्सन से पूछा कि आप यही बात कि आप कह रहे हैं कि हम बातचीत से या हम सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनका सवाल था कि कहीं आप लोग जंग के ऊपर दोनों तरफ से हाथ तो नहीं रख दिए हैं कि कोई तीसरा भी नहीं कर पा रहा है।
वो वो
चाइना भी है, रशिया भी है, जिसके साथ इन सभी पार्टियों के अच्छे रिश्ते हैं। अरब कंट्री में ईरान, सऊदी अरबिया को नज़दीक ले आया। तो एक तरफ आप ज़बानी और वर्बली तो आप कह रहे हैं कि हम चाह रहे हैं, दूसरी तरफ आप आर्म सपोर्ट भी दे रहे हैं। और ये भी बात आपकी सही है कि ईरान, Israel जो है ईरान से मिलिटरीली बहुत सुपीरियर है, बहुत सुपीरियर है। लेकिन इस बात को भी डिस्काउंट नहीं किया जा सकता कि शुरुआत से Israel को मिलिटरीली सुपीरियर बनाने में यूएस का हाथ है।
बिल्कुल।
सही बात।
इवन कि जब Israel स्टेट बना था तो उस वक्त जब हम पढ़ते थे वहाँ तो कई हिस्टोरियन ऐसा बताते हैं कि जो Israel से दूसरे यूरोप से लोग आ रहे थे शरणार्थी बन के, उसमें से कई लोग थे जो वर्ल्ड वॉर वन में लड़ चुके थे, जिनको मिलिट्री ट्रेनिंग थी। और जब ये लोग Israel में आके ट्रेनिंग लेते थे तो जो लोकल अरब किसान थे उनको लगता था ये कोई नया खेल खेलने की तैयारी कर रहे हैं, गेम खेलना चाहते हैं।
हम्म।
उनको ये नहीं पता था कि ये मिलिट्री ट्रेनिंग हो रही है।
हम्म।
और अरबों ने क्या किया हुआ था कि इन्होंने सारा कुछ आउटसोर्स यूके और फ्रांस को किया हुआ था, दोनों की कॉलोनी थी कि उनका लीडर मिलिट्री हमारी संभालेगा, उनका लीडर हमारी मिलिट्री संभालेगा। तो कहीं ना कहीं यूएस की ये जो ड्यूप्लिसिटी है ये तो बिल्कुल जग जाहिर है। और रशिया और चाइना ने तो कल कह भी दिया इस बात पे, उमास बताएंगे।
मैं मैं सुमित की बात का जवाब दे दूं कि जो हम लोग बात करें ना कि मध्य पूर्व में आग भड़केगी, फैलेगी, युद्ध भड़केगी, उस कॉन्टेक्स्ट में बोला था कि अमेरिका का जो मिलिट्री प्रेजेंस है उस इलाके में, वो रोके, वो उस, उसका बहुत बड़ा हाथ है कि युद्ध जो है ईरान क्यों नहीं उठ के दोबारा जो है, जैसे उसने मार्च अप्रैल में जो हमला किया था 300 प्रोजेक्टाइल से, दोबारा क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि उसके ऊपर इस बात का दबाव है कि अगर हमने किया और अमेरिका ने खुली चेतावनी दे, दे रखी है, उसके बेड़े वहाँ पे तैनात हैं, ईरान का गाज़ा हो जाएगा कल को, तो उनके हाथ में कुछ नहीं आएगा। ये है, ये डर उनके ऊपर है, नहीं तो वो जितना आ, आ, जो अपना मुस्लिम वर्ल्ड में जो अपनी एक बड़प्पन, एक महानता दिखाने की बात करते रहते हैं, ऐसे में इतना कुछ हो जाने के बाद भी ईरान की तरफ से एक प्रोजेक्टाइल ना फोड़ा जाना, ना भेजा जाना, बताता है कि कुछ ना कुछ उनके मन में है डर।
अभी तो शुरुआत हुई है उमा, एकदम से कुछ नहीं होता है। Israel को भी Hezbollah तक पहुंचने में दस महीने लगे।
तो हम भी आगे आगे फिर करेंगे कैफे, ये कैफे।
नहीं विचित सर कहते थे कि इक्कीसवीं सदी जो चल रही है, वो कहते थे कि ये समय ऐसा आएगा जब युद्ध युद्ध नहीं होगा, भाई युद्ध का ज़माना था पहले का, ख़त्म हो गया, कितना ज़मीन की लालच में होगा।
<laughs>
लेकिन हम देख रहे हैं कि ये युद्ध चलता ही जा रहा है, एक साल से इनका युद्ध होने वाला है, डेढ़ साल से, दो साल से यूक्रेन का युद्ध चल रहा है। और इन सब के पीछे अमेरिका की जो रणनीति है वो सबसे ज़्यादा खतरनाक है कि वो हर जगह पीछे लगा हुआ है। वो कहता है कि हम युद्ध सुलझाने का काम कर रहे हैं, लेकिन युद्ध सुलझता नहीं, वो लंबा चलता ही जाता है।
ये स्ट्रेटेजिक और डिप्लोमेटिक दोनों लड़ाइयाँ तो हैं, लेकिन इससे ज़्यादा रिलीजियस लड़ाई भी हमको दिखता है।
हम्म।
एक तो जिस लेबनान की बात हो रही है, अमेरिका पहले से ही बार बार ये बोलता तो है, जिस तरह से Israel को बोलता है कि नहीं युद्ध की स्थिति नहीं होने देनी चाहिए, सीज फायर करो, उन तमाम चीज़ों के बावजूद अगर Israel कर रहा है और Israel को अमेरिका से पूरी मदद मिल रही है तो फिर ये नहीं कहा जा सकता कि अमेरिका मन से कह रहा है।
हम्म।
और उसके पीछे जो हम अपने ही देश के अगर संदर्भ में देखें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हम आज़ाद हुए थे, उस समय लेबनान की स्थिति ये थी कि तब का लेबनान मुस्लिम देश नहीं था, वहाँ पे सबसे ज़्यादा आज हैं, उस समय वो 55 परसेंट के करीब थे।
हम्म। वहाँ क्रिश्चियन भी फोर्टी परसेंट है। हाँ।
लेकिन बाद में वहाँ पर फिलिस्तीन से भी कुछ लोग गए।
हम्म।
जैसे जिस तरह से Israel ने फिलिस्तीन के बहुत सारे इलाके में कब्जा किया, शुरू में जितना बसने के लिए दिया गया उससे ज़्यादा उसने कब्जा किया, अपने बाहुबल से किया, पश्चिमी देशों की मदद से किया, पश्चिमी इंग्लैंड की के ही माने कुटिल नीति के कारण वो Israel को वहाँ बसाया भी गया था।
जी।
वो सारी उसी तरह से लेबनान में आ, ये दूसरे देशों से मुस्लिम आए और ईसाई वहाँ पर कम होते गए।
हम्म।
और अमेरिका भले दुनिया में सबसे बड़े एक तरह से न्याय का देवता बना फिरता हो, लेकिन वहाँ के भी लोगों को ये लगता है कि वो भी धर्म के आधार पर चलते हैं और अच्छे से चलते हैं, तो ये कहीं ना कहीं कुटिलता उनके अंदर भी।
सरपंच।
इस इसका बहुत जीता जागता उदाहरण कल परसों आया कि जब लेबनान में अटैक शुरू हुआ है तो यूएस एम्बेसी जो लेबनान की है वहाँ से कहा गया है जो लेबनीज़ अमेरिकन है कि आप टिकट लीजिए और घर जाइए, फ़्लाइट अवेलेबल है।
हाँ।
और जो इजरायली अमेरिकन लेबनान में है या इजरायली सिटीज़न अमेरिकन वहाँ लेबनान में किसी भी तरह से हैं, उनके बारे में जो उनकी एम्बेसी की तरफ़ से कहा गया है कि आपके लिए चार्टर्ड प्लेन दी जाएगी, तो वहाँ के लोग भी इस चीज़ को, और वो ट्विटर पे है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि
बिल्कुल, तो ये चीज़ है। तो इसीलिए ये सारी लड़ाई पैसे का और वर्चस्व, पैसे और वर्चस्व वर्चस्व की ही नहीं है, एक धर्म की भी है। और जब तक धर्म की लड़ाई सबसे खतरनाक होती है, और इसमें सबसे खतरनाक खेल खेलता है अमेरिका, वो खेल ही रहा है।
हम्म। शुरू से। मैं <clears throat> एक पूछना चाह रहा था कि पहले एक टर्म था ना मिडिल ईस्ट में, खासकर मुस्लिम जो खाड़ी देशों का पूरा समूह है, वो आईसी देखने में बहुत पावरफुल था, लेकिन वो भी कमज़ोर हो गया है। इस युद्ध ने, इस लड़ाई ने इन देशों को आपस में ही मतलब वो एक था जो एक लगाव होता था वो ख़त्म होता दिख रहा है कि वो एक दूसरे के लिए पहले जो देश तैयार रहते थे युद्ध में हर तरीके के सपोर्ट में, अब वो दूर होते जा रहे हैं। तो ये Israel ने एक तरीके से दोनों को अलग कर दिया है इन लोगों को।
सही बात है अश्विन, मैं ये देखिए जो बात कर रहे थे गजाली की, जो डिप्लोमेसी है और जो बिजनेस इंटरेस्ट है, अब कंट्रीज़ के लिए बिजनेस इंटरेस्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए, वरना एक ज़माने में हमने देखा है कि फ़िलिस्तीन को लेके वर्ल्ड वाइड बहुत सपोर्ट होता था, खासकर जब Israel और उनके युद्ध होते थे तो ह्यूमैनिटेरियन जो क्राइसिस होती थी, इवन भारत भी फ़िलिस्तीन का एक बड़ा ही मुखर समर्थक रहा है और यासिर अराफात से हमारे देश के क्या रिश्ते रहे हैं वो तस्वीरें हमने देखी हैं। तो लेकिन हमने देखा है कि पूरी दुनिया में, और ये बड़ा दुखद है कि यूएन जैसे संस्था संस्थाएं जो युद्ध रोकने का काम करती थी, आज उनकी बात का कोई असर नहीं हो रहा है। दुनिया भर में तमाम मोर्चों पर
यूएन ने कभी भी कोई युद्ध नहीं रोका है, कभी भी
हाँ।
बनी बनी किस लिए थी?
नहीं रोका है। बनी थी तो भी वियतनाम और अमेरिका जैसे देश का युद्ध, उसमें उसने तो चूं तक नहीं किया, अठारह साल तक तो युद्ध चलता रहा।
बनी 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 इसलिए थी, देखिए बनी इसीलिए थी, मैं ये कह रहा हूं उनका, लेकिन लेकिन ये देखिए ये ठीक है, लेकिन जिस यूएन बनाने का जो मकसद था कि हम आगे कोई वर्ल्ड वॉर नहीं होने देंगे, दुनिया में अब युद्ध नहीं होंगे, दुनिया में शांति कायम होगी, वो वो उसका वो एम कहाँ जा
क्योंकि अमेरिका पैसा देता
तो इसलिए भारत कहता है ना, इसलिए भारत कहता है कि यूएनएससी को रिफॉर्म करो, परमानेंट मेंबर्स की सीटें
रहा है?
नहीं नहीं,
बढ़ाओ। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की जो वैश्विक परिस्थिति थी उसके लिए यूएन था, अब तो भारत का तो ये मौजूद है कि उसको वो बदले।
इसके पीछे भी जो सुपर पावर्स हैं जो पहले की थी और आज तो एक ही है, इनकी स्ट्रेटेजी बिल्कुल क्लियर है यूएनएससी को लेकर के, यूएन को लेकर के।
हम्म हम्म
उसमें ये कि अगर आप इसका एक्सपेंशन ना कर सको, अगर इसमें आप रिफॉर्म ना कर सको, तो इसको इरिलेवेंट बना दो।
हम्म बिल्कुल
इरिलेवेंट इस लिहाज से बना दो कि आप कोई इनकी बात सुनेगा ही नहीं, मानो ही ना इनकी बात।
सुना ही ना, हम्म
आप कहते रहिए कि हम ये प्रस्ताव पारित कर रहे हैं, वो प्रस्ताव पारित कर रहे हैं।
हम्म
यूएन के सेक्रेटरी जनरल है वो हर आए दूसरे तीसरे दिन Israel को चेतावनी देते रहते हैं, उसको कोई एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल दिया जाता है, तो उसका कोई असर नहीं होता है।
बयान आते हैं।
तो ये बिल्कुल स्पष्ट है। और दूसरी बात यह है कि जिस तरह से सुधार होने चाहिए थे वो सुधार तो अभी तक हुए नहीं है।
हम्म हुए ही नहीं।
अब परमानेंट फाइव पी फाइव की जिनकी बात होती है वो क्या आज की जो परिप्रेक्ष्य है, वैश्विक स्थिति क्या उसको रिफ्लेक्ट करते हैं?
हम्म हम्म बिल्कुल नहीं करता।
नहीं करते हैं ना। अब अमेरिका ये बात ज़रूर कहता है कि भारत को इसका हिस्सा होना चाहिए, यूके ने भी अभी सपोर्ट किया,
हम्म
फ्रांस ने
फ्रांस ने फ्रांस ने सपोर्ट किया,
मोस्टली देश सपोर्ट करते हैं। चाइना छोड़।
चाइना को छोड़ के सारी कंट्रीज सपोर्ट करती हैं,
चाइना को छोड़ के बाकी चार पी फोर पी फाइव में से चार देशों ने सपोर्ट किया हुआ है।
फिर दिक्कत क्या है?
फिर दिक्कत क्या है? ये तो सवाल है, फिर हो क्यों नहीं रहा है?
वही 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 सवाल वही है।
नहीं, वो वीटो पावर तो ये है ना कि
तो वो
वो मुझे लगता है वो जबानी जमा खर्च है, वो
ये लगा वो नियम को रखना,
जवानी
चीजें
तो इसीलिए
जमा खर्च है।
जबानी
सर जो आप
और दूसरा
जमा खर्च है।
कह रहे हैं,
ये है, इस, इसी में एक मैं अपनी बात थोड़ी सी पूरी कर दूं कि जो सेक्रेटरी जनरल होंगे यूएन के, वो इस तरह से अपॉइंट हों या इस तरह से नाम आना चाहिए कि वो प्लायबल हों, बात सुन सके दूसरे
हम्म हम्म हम्म
हम्म।
देशों की, वो अपने आप में अपने इंडिपेंडेंट थिंकिंग, इंडिपेंडेंट सोच रखने वाले ना हो।
हम्म
तो ये भी एक स्ट्रेटेजी है।
हम्म
तो ये दो स्ट्रेटेजी है जो आज यूएन की आज ये हालत हुई, इस पर हम लोग ये चर्चा कर रहे हैं।
नहीं, और ये
कुछ बोले
नहीं नहीं, बस मैं ये कह रहा था जो आप सर कह रहे थे उसी को कि इसीलिए अब ये है कि पहले राष्ट्र संघ था, फिर संयुक्त राष्ट्र हुआ, तो अब इन दोनों को छोड़कर कोई हो सकता है कि तीसरा बने तभी उसमें ये होगा।
अब सिर्फ यूएन ही नहीं। हम्म हम्म
जब अब भाई भारत जैसे देश को जो आज दुनिया में सबसे ज़्यादा अहमियत रखता है, वैसे उसको तो शुरू में ही बन जाना चाहिए था, नहीं बना वो एक दूसरी कहानी है।
हम्म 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 हम्म
हम्म।
तो अब और ये भी होना चाहिए कि
इस पानी पे भी चर्चा होनी
नेहरू
हाँ हाँ
चाहिए।
नहीं मैं
अब ये भी एक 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 चीज़ बस उसको ये कह रहे थे कि अब जो उसमें ऐसी चीज़ें ना हो कि पाँच देश या दस देश हो जो कि सबसे प्रमुख हों, वो जैसे गली में होते हैं कि दस लोग अपने घर में कट्टा रखे हैं और बाकी सब लोग जो है उनको देखें कि ये बड़े बाहुबली हैं, वैसी स्थिति नहीं होनी।
हम्म हम्म हम्म
नहीं नहीं, ये वो ट्रेन वाली मेंटालिटी है कि आप किसी तरह से ट्रेन में घुस जाएँ और फिर उसके बाद बर्थ के ऊपर कब्जा करके बैठ जाएँ, अपना रुमाल, अपने पैर, हाथ पैर सब फैला करके कि कोई दूसरा जो बेचारा आ रहा है उसको किसी तरह से न घुसने दिया जाए।
हम्म हम्म हम्म। <laughs>
तो ये वही वाली मानसिकता है जो काम कर रही है।
नहीं, लेकिन मुझे लगता है आज दुनिया को गांधी की ज़रूरत है फिर से, क्योंकि देखिए बिजनेस इंटरेस्ट के चक्कर में इंसानियत का इंटरेस्ट है, आप उसको बहुत इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि दुनिया को आखिरकार इंसानियत की ज़रूरत रहेगी ही, तो उसकी ज़रूरत है। और वरना इस तरह के युद्ध होते रहेंगे और हम वो बच्चों के जो मरने की तस्वीरें, वो बड़ा दुखद होता है वो सब देखना। और युद्ध में आखिरकार मरता जो सबसे ज़्यादा नुकसान है वो आम आदमी का ही होता है।
ये एक सवाल बस उस पर एंड कर दीजिएगा आप और गजाली बता के। देखिए, जो Hamas है वो फिलिस्तीन में है, ठीक है, और जो Hizbolla है वो हमने देखा कि वो लेबनान में, जहाँ पे सरकार दो साल से इंटरिम प्राइम मिनिस्टर चल रहा है, वहाँ पे चुनाव होने के बाद भी नया प्रेसिडेंट वहाँ पे नियुक्त नहीं हो पाया। तो दो देश के अंदर ये गुट हैं जहाँ पे ये हमला हुआ है, और तीसरा Yemen है जहाँ पे होती है, जहाँ पे, तो इन देशों के लोग भी तो मर रहे होंगे, तो इनकी सरकारें क्या कर रही हैं, इस पे थोड़ा बता दीजिए।
इसमें तो अब जैसे Hizbolla की बात करें तो अभी अभी वहाँ के जो लेबनान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो जो प्रस्ताव सत्रह सौ एक लाने की बात उन्होंने दो दिन पहले की है। इसका मतलब ये हुआ कि जब दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे में जब ये समझौता हुआ था, उसके बाद ये कहा गया था कि जो Hizbolla जैसा संगठन है उसको डीमिलिटराइज़ किया जाएगा, उसको ताकतवर नहीं बनने दिया जाएगा, उसको सैन्य शक्ति उसके पास नहीं होनी चाहिए। लेकिन वो नहीं हो पाया और इसी वजह से, और क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि Iran जो है इन सबों की मदद करता रहा है, हुती को हथियार भेजता है, Hizbolla को हथियार भेजता है, Hamas को वो पूरी तरह से मदद करता है। तो अपने प्रॉक्सीज रख के Israel को घेरने की जो रणनीति Iran की रही है, उसकी वजह से जो मार खा रहे हैं, जो आपने जिक्र किया, लेबनान की आम जनता भी मार खा रही है, Yemen की आम जनता मार मार खा रही है। और Yemen में तो हालात इस तरह के थे कि भारत ने अपनी तरफ से, भारत ने कई बार मदद वहाँ पे भेजी है। तो अब बात बात यही है कि जो आ, ये प्रॉक्सी जो Iran के हैं, उन्होंने स्थिति इस तरह की बना के रख दी है। और सबको आज की तारीख में बहुत कम लोग ये समझ पाते हैं कि अगर हम Hizbolla की बात करें तो लेबनान सरकार की बात नहीं करें। हालांकि Hizbolla एक बहुत मजबूत सियासी पावर भी है वहाँ पे, वो शिया एक एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे भी और बहुत बड़ा अच्छा प्रभाव है वहाँ पे। अब जो दूसरे एक प्रमुख की खोज की जा रही है तो उसमें भी जो नाम हाशिम का आ रहा है, जो कि चचेरा भाई है, उसकी भी शिया डोमिनेंस, शिया कम्युनिटी पे बहुत मजबूत पकड़ है। तो वहाँ पे भी एक डिवाइड है जो जो कि निकल कर रिपोर्टाज में सामने नहीं आ पाता कि आखिरकार Yemen के आम लोग क्या सोच रहे हैं, लेबनान के आम लोग, दूसरे लोग जो हैं वो क्या सोच रहे हैं, या फिर गाज़ा में भी ऐसे हैं जो निर्दोष, जो चालीस हज़ार की मौत हुई है उसमें अगर Israel के इस दावे को मान भी लें कि पंद्रह हज़ार Hamas के लड़ाकों को मारा है उसने, तो बाकी के तो पच्चीस हज़ार जो हैं वो तो आम सिविलियंस हैं, महिलाएँ हैं, बच्चे हैं। तो ये सब जा रहे हैं। और ये सब वही तो बात है ना कि Iran ने दिया कुछ नहीं है लोगों को, लेकिन अपनी नीतियों की वजह से इन सबों को फंसा के रखा हुआ है और Israel पे अपनी तरफ से सीधा हमला कर पाने की भी उसमें अभी तक कुव्वत तो दिख नहीं रही है।
एक मेरा सवाल इसी में था जो Iran वाली बात की उमा सर ने, कि Iran के जैसे आपने देखा कश्मीर में प्रदर्शन हुए, लखनऊ में हज़ारों लोग सड़कों पर आए, खासकर शिया कम्युनिटी में भारी प्रोटेस्ट है उसको लेकर के, Iran में भी इसको लेकर के प्रोटेस्ट है। तो Iran के ऊपर कितना दबाव है Israel के ऊपर एक्शन लेने का, और वो एक्चुअली करेगा क्या फ्यूचर में?
जी, अभी थोड़ी देर पहले ही जो है, उमा भी बता सकते हैं, अभी थोड़ी देर पहले ही जो Hezbollah के जो अभी सेकंड इन कमांड कह लें फ़िलहाल, उनका भी बयान आया और Iran के विदेश मंत्रालय के जो स्पोक्स पर्सन है उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। और दोनों ही में इंडिकेशन ये मिला है कि Iran एक मैसेज ये देना चाह रहा है कि हम बदला लेंगे लेकिन समय भी हमारा होगा और जगह भी हमारी होगी, उस वाले मोड में है Iran. क्योंकि पता है कि अभी जो उमा जैसा बता रहे थे कि Hezbollah के कमांड सेंटर हो, हथियार रखने की जगह हो, बहुत सारे कमांडर मर गए हैं, लेकिन ये भी मानने योग्य बात है कि ऐसा ही 10-20 साल पहले भी हुआ था जब हसन नसरल्लाह से पहले वाले कमांडर को मारा गया था और Israel ने कहा था कि Hezbollah ख़त्म हो गया। और ऐसे संगठन जो हैं उनको पता होता है कि ये भी शहीद ही कहते हैं, ये भी शहीद होंगे, वो भी शहीद होंगे, तो एक लाइन ऑफ कमांड भी, चेन ऑफ कमांड भी बना रहता है कि सबसे ज़्यादा उसके बाद अब इस्माइल हनिये मरा तो यहिया सिनवर वहाँ है, तो फिगर बेस पे इंस्पिरेशन मिलता है ग्रुप को, लेकिन जो फुट सोल्जर्स रहते हैं वो इंटैक्ट रहते हैं। आप मारेंगे भी, Israel का ये आरोप हमेशा लगता है कि एक ही शख्स जो है वो इस संगठन का सदस्य भी है और स्कूल में टीचर भी है, और इसके बहाने फिर सिविलियंस मारे जाते हैं। अब Yemen हो, चाहे लेबनान हो, चाहे गाज़ा हो, कहीं भी ह्यूमैनिटेरियन एड क्यों नहीं पहुंचने दिया जाता या नहीं भेजते हैं जो दूसरे देश हैं, वो इसी वजह से ब्लॉक कर देते हैं कि जाएगा तो इनको नहीं मिलेगा, उनको मिलेगा। और जैसा उमा बता रहे थे, Yemen में तो हालात बहुत ख़राब थे जब सऊदी अरब और Yemen के बीच, हूथियों के बीच जंग चल रही थी, कितने बच्चे माल नरिश्ड और उस तरह की तस्वीरें आती रहती हैं। तो कहीं भी जंग हो, और एक ये भी कहावत है कि हम लोग चाहते हैं कि भगत सिंह तो पैदा हो लेकिन अपने घर में ना हो, पड़ोस में हो। तो हसन नसरल्लाह के बारे में जो लोग खुशियाँ मना रहे हैं वही लोग हैं जो उनसे, उनके उन मिलिट्री एक्टिविटी से उनको आहत हुए थे। लेकिन कई ईसाई भी हैं सीरिया में जो ये मानते हैं कि जब आईसिस और अलकायदा हमारे चर्च को तोड़ रहा था, हमारे नन्स को किडनैप कर रहा था या क्रिश्चियंस को मार रहा था, तो उनके खिलाफ जो जंग की है वो बशर अल असद और नसरल्लाह ने की। तो कई ईसाई उसको भी मानते हैं। तो एक पॉलिटिकली डिविसिव फिगर है। वेस्ट ने, पश्चिम ने तो कहा ही कि आतंकी संगठन है, लेकिन उस इलाके में कई लोग हैं जो मानते हैं कि भाई लेबनान की सरकार को जिस तरह से Israel का मुकाबला 1978 में, 1982 में, 2000 में करना चाहिए था, वो अगर Hezbollah नहीं होता तो नहीं करते। और Israel कभी, Israel ने कभी भी किसी देश की लड़ाई में हार नहीं, हारा नहीं है, लेकिन 2006 और उन्नीस सौ बयासी की लड़ाई में हार ही की तरह कहा जाएगा कि उनको पीछे हटना पड़ा। दूसरी चीज़ कि Israel ने जब भी संधि की है या या शांति वार्ता की बात हुई है तो एक जनरल फीलिंग पब्लिक में और पॉलिटिकल क्लास में ये भी होता है कि हम जब भी दोस्ती की बात करते हैं या शांति की बात करते हैं तो हमें ज़मीन छोड़ना पड़ता है। मिस्र से जब दोस्ती हुई थी तो साइनाई का पेनिनसुला छोड़ना पड़ा। जब गाज़ा से बातचीत शुरू हुई तो 2005 में गाज़ा छोड़ना पड़ा। तो अब एक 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 अंडरस्टैंडिंग वहाँ पर यह है कि अब अगर हम किसी से भी दोस्ती की बात करेंगे तो ज़मीन नहीं छोड़ेंगे। इसलिए वो एक्सपेंशनिज्म वाली बात करते हैं और ख़ुद
और इसलिए इसलिए अभी जो लेबनान में, दक्षिणी लेबनान में जो कोशिश चल रही है वो ये कि बफर जोन बफर जोन बनाने की और जो ग्राउंड ऑपरेशन की बात की जा रही है, इसलिए की जा रही है कि अगर उत्तरी Israel के लोगों को सुरक्षित करना है तो एक बफर, बफर जोन होना चाहिए।
हाँ बना।
और इसलिए इसलिए अब Hizbollah की तरफ से कहा गया कि हम ज़मीनी ऑपरेशन के लिए हम भी तैयार हैं। तो Israel की कोशिश यही होगी कि इलाका कब्जा करके उसको बफर जोन बना के और अपने उसको सुरक्षित रखें। जहाँ तक बात यह है कि Israel की अपनी सुरक्षा प्रणाली जो है, मुझे संयोग से मैं नवंबर 2022 में Israel गया था और उस समय जो दौरा कराया गया, दिखाया गया कैसे हमारा फोर्टिफाइड पूरा इलाका है, कैसे 50 फीट नीचे तक ज़मीन में हमने कंक्रीट का वॉल तैयार किया हुआ है ताकि कोई सुरंग खोद के अंदर ना आ पाए और सुरंगों की जो दास्तान है वो ख़त्म हो चुकी है। लेकिन उसके एक साल के भीतर ही इतना बड़ा हमला हो गया। तो हमने उनसे पूछा कि आप तो कह रहे थे कि इतना ज़्यादा सुरक्षा है, तो उसके बाद ये कैसे हो गया? तो उनके पास जवाब नहीं था, लेकिन समझ में ही आता कि इतने ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट थे वो अपनी सुरक्षा को लेके कि हमको तो कोई छेड़ नहीं सकता। अब जबकि उनको उन पर इतना बड़ा अटैक हो गया तो उसका एक बहाना लेकर, उसका एक एक्सक्यूज़ लेकर वो अपने तमाम उन लोगों को ख़त्म कर देना चाहते हैं जिनको अपने लिए ख़तरा मानते हैं। और जो उन्होंने गाज़ा में ऑपरेशन शुरू किया था, बात यहाँ से शुरू भी हुई थी कि उन्होंने तीन मकसद बताए थे। एक तो Hamas का खात्मा पूरी तरह से, दूसरा बंधकों की वापसी, और तीसरा Hamas फिर से कभी हमारे लिए ख़तरा न बने उस हद तक ले जाके। अब बंधकों की वापसी तो सैन्य तरीके से हो नहीं पाई। उसके अलावा अगर आप बात करें, Hamas पूरी तरह से ख़त्म हो नहीं पाया, याह्या सिनवार, हालांकि अब Israel में कहा जा रहा है अगली बार याह्या सिनवार, लेकिन जब तक उस तक पहुंचेंगे पहुंचेंगे उनको तो डर है, क्योंकि वो Israel गाज़ा इसलिए नहीं छोड़ रहा है कि उनको डर है कि फिर रीऑर्गेनाइज हो सकता है, तो उस मकसद में भी नाकाम रहे और वो फिर से खतरा ना बने, ऐसी कोई स्थिति अभी तक आई नहीं है।
और वो वो उमा, वो भी बात बीच में आपको टोक रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि जिस इलाके को Israel छोड़ देता है या अपने कब्ज़े में रखता है, उसका वहाँ के वायलेंट प्रोटेस्ट से कोई लेना देना है। क्योंकि गाज़ा से पहले भी इंतिफादा हो चुका है वहाँ, जब सब Israel के अंडर में था, वेस्ट बैंक भी अंडर में है, गाज़ा भी अंडर, सब अंडर में है, तो भी इंतिफादा होता था। और
जी, और, और एक आखिरी बात कह के मैं बात ख़त्म करूंगा कि बात होती है कि टू नेशन सॉल्यूशन, तो Israel कहता है नहीं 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 नहीं। तो किसी ने एक बार एक एक बातचीत में पूछा एक Israel के डिप्लोमेट से कि ठीक है फिर वन नेशन सॉल्यूशन करते हैं, तो वो चौंक गए कि वन नेशन सॉल्यूशन का तो आप फ़िलिस्तीनी के साथ साथ आपको पीसफुल को एग्जिस्टेंस हो सकता है, तो ये क्या संभव है? तो उन्होंने कहा ये संभव नहीं है। तो टू नेशन थ्योरी वो मानने को तैयार नहीं है, वन नेशन में वो फ़िलिस्तीनियों के साथ रहने को तैयार नहीं है।
और जब तक जो है ये ऑक्यूपेशन रहेगा, जिसको सारे ही देश मानते हैं कि उन इलाकों पे आपका कब्जा है, चाहे दोनों ही पार्टीज से समझौते के बाद ही है, लेकिन कब्जा है, मिलिट्री रूल है, आप जब तक उसको ख़त्म नहीं करेंगे, कई इजरायली स्कॉलर्स मानते हैं कि एक एक रॉकेट जो आप गिरा रहे हैं उससे आप सौ सौ Hamas के लोग पैदा कर रहे हैं, क्योंकि क्योंकि।
सही बात।
मैं वही कह रहा था शुरू से ही कि कितने भी बम गिरा लो, कितना भी नेस्तनाबूत कर दो, विचार को कैसे मारोगे?
हाँ। एग्जैक्टली।
वो विचार तो कहीं ना कहीं पनप रहा है ना। आज नहीं पनपेगा तो कल दिखेगा, कल नहीं दिखेगा तो परसों दिखेगा। हसन नसरुल्लाह को आपने आज मार गिराया, लेकिन बीस साल के बाद आप सफल पाए ना।
उसके मरने वाले के बाद के समर्थक भी हैं तो इसका मतलब विचार खत्म नहीं हुआ।
और मतलब नहीं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो होगा भाई। जरूरी नहीं कि वो लेबनान में रह रहा हो, व्यक्ति अमेरिका में पढ़ रहा हो, आप ही यूनिवर्सिटी में बैठ के पढ़ रहा हो, वो दिल्ली में बैठ के पढ़ रहा हो, वो पाकिस्तान में रह रहा हो, क्या किसको क्या पता।
हम्म। हम्म।
विचार तो कहीं से भी उत्पन्न हो सकता है ना, विचार को कैसे मारोगे? तो जब बात पूर्णेंदु ने कही थी वहीं पे इसको इस, इस चर्चा को, क्योंकि ये चर्चा ऐसी है जैसे लड़ाई नहीं खत्म हुई वो चर्चा खत्म नहीं हो सकती, तो ये चर्चा वहीं खत्म होगी कि इस, इस, इस वक्त दुनिया को गांधी की जरूरत है।
जो हाँ।
गांधी आए, गांधी संभालें, गांधी जैसे लोग लाएं कि भाई मुझको मारोगे, हाँ मार दो, पर बात तो करो। यहाँ तो उल्टा है कि नहीं मैं मारूंगा पर मैं बात करूंगा, ऐसे थोड़ी होता है।
बातचीत में। ठीक है तो आज की चर्चा बस यही। कल मिलते किसी और विषय के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।